Supercar. Narsapur नाम के एक गांव के पास एक जंगल रहता है। उस जंगल से हमेशा जंगली जानवर उस गांव में आते रहते थे। ऐसे ही कुछ बदमाश बंदर गांव में कुछ दिनों से आकर ऊधम मचाने लगे थे। एक दिन गांव के चौराहे में एक आदमी आकर बैठता है। तभी उसके सामने जंगल से एक बंदर आकर बैठता है। वो आदमी कहता है,
क्या रे बंदर, आज क्या चोरी करने आया है? <laughs>
बंदर आदमी की ओर चुपचाप से देखता रहता है। तभी वो आदमी एक केला बंदर की तरफ फेंकता है, लेकिन वो बंदर वही केला उस आदमी की तरफ वापस फेंक देता है। फिर वो आदमी वो केला खाकर उसका छिलका सामने खड़ी कार पर फेंक देता है। बंदर उसके पीछे उस कार में चला जाता है, लेकिन बंदर केले के छिलके को छोड़कर उस कार को ही देखता रहता है और देखते देखते कार को लेकर वहां से भाग जाता है और जंगल में जाकर सब जानवरों के सामने उस कार को घुमाकर सबको तंग करता है। उसके बाद कार की स्पीड बढ़ाकर भागते हुए उसे ले जाकर शेर के सामने रोक देता है। शेर उसे कहता है,
अरे बंदर, क्या तू पागल हो गया है क्या? मुझे चोट लग जाती तो।
अरे क्या कह रहे हो शेर महाराज, आपको तो बस अपनी ही पड़ी है। जरा मेरी कार की तरफ तो देखो, कैसी लग रही है। <laughs>
बंदर उस कार को फिर से तेजी के साथ शेर के सामने से चलाते हुए लेकर जाता है। शेर उस कार को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो कामयाब नहीं होता कि उसके कंट्रोल से कार निकल जाती है और वो एक नाली में गिर जाता है।
हाय रे, मर गया, अरे मर गया रे, कोई मुझे निकालो यहाँ से।
अरे तुम्हें क्या हुआ बंदर, तू नाली में कैसे गिर गए?
अरे सवाल मत पूछ हाथी भाई, पहले मुझे यहाँ से निकाल तो ले।
हाथी बंदर को निकालने के बजाय उस कार को बाहर निकालता है और उसमें बैठने की कोशिश करता है। ये देखकर बंदर कहता है,
अरे हाथी भाई, क्या पागल हो गए हो क्या? तुम्हारा जैसा जानवर के लिए यह कार नहीं बनी है।
अच्छा बंदर, इस कार में एक बंदर बैठ सकता है तो एक हाथी क्यों नहीं? अरे जाओ भाई जाओ, मैं तो इस कार में जरूर बैठूंगा।
हाथी के ना सुनने पर बंदर गुस्सा होकर कार को सेंट्रल लॉक कर देता है। तभी बंदर वहां पर आता है और जल्दी से कार में वो बैठ जाता है।
अरे हाथी भाई, ये कार आप जैसे जानवर के लिए नहीं है, मैंने पहले भी कहा था।
हाँ भाई हाँ, चल भाग जा यहाँ से, बड़ा आया मुझे समझाने वाला।
बंदर कार को फिर से तेजी से वहां से लेकर निकल जाता है। काफी देर तक उसे घुमाने के बाद वो वापस शेर के पास आता है और शेर बंदर की तरफ गुस्से से देख देखता है। बंदर कहता है,
अरे शेर राजा, मुझे माफ कर दो और आओ मैं आपको इस कार से सैर करवाता हूँ।
बंदर, तू आज बाल बाल बच गया, वरना आज तेरी मौत पक्की थी।
बंदर शेर राजा को कार में ही बिठाकर काफी देर तक घुमाता है। थोड़ी देर के बाद वो थक जाता है और कहता है,
शेर राजा, अब मैं थक गया हूँ, थोड़ा आराम कर लेते हैं।
ऐसा कहकर बंदर एक पेड़ के नीचे कार खड़ी करके उस पेड़ पर ही आराम करने लगता है और शेर वहां से जाते रहता है।
तभी जिस आदमी की वो कार रहती है, वो आदमी वहां पर आता है और बंदर को पत्थर मारने लगता है।
अबे सुन बे बंदर, ये मेरी कार है, समझा? आज के बाद मेरी कार को छुआ तो मार डालूंगा तुझे।
आदमी को देखते ही बंदर जोर जोर से चिल्लाने लगता है और शेर को बुलाता है।
अरे शेर राजा, अरे शेर राजा, जल्दी यहाँ आओ, ये आदमी मुझे मारना चाहता है।
बंदर की पुकार सुनकर शेर राजा भागते हुए वापस आ जाता है और उस आदमी को वहां से भगा देता है। उस दिन से बंदर और शेर उस कार में ही बैठकर बड़े ही ठाट से घूमते हैं।
अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।